स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों अगर हम आपके लिए एक ऐसे म्यूचुअल फंड्स प्लान की बात करें जिसमें आपको हर महीने एक fixed income पंद्रह हज़ार रुपये की ज़िंदगी भर आपके बैंक खाते में आती रहे, इसके बाद भी आपके बच्चों को भी ये अमाउंट मिल सकता है। लेकिन इसके अलावा यहाँ पर आपको कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ एक बार कुछ ना कुछ पैसे निवेश करने हैं। उसे निवेश करने के बाद ज़िंदगी भर आप अपने लिए एक Fix Income का इंतज़ाम कर सकते हैं, क्योंकि आप जॉब करते हैं या फिर कोई बिजनेस करते हैं, उसके साथ साथ जैसे आपको एक इनकम आती है, बिल्कुल उसी तरह से एक फिक्स्ड monthly income एक डेट जो आप सेलेक्ट करेंगे उसी तारीख को आपके बैंक अकाउंट में आती रहेगी। दोस्तों निवेश करने के लिए आपके पास बहुत सारे विकल्प हैं, लेकिन एसबीआई देश की सबसे बड़ी नंबर वन एएमसी है। सबसे ज़्यादा लोगों ने पैसा अगर निवेश किया है म्यूचुअल फंड्स प्लान में तो वो SBI mutual fund house के साथ ही निवेश किया है। इस एएमसी का ईओएम साढ़े आठ लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा है। म्यूचुअल फंड्स में कुल मिलाकर आपको साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा प्लान मिल जाते हैं। लेकिन अगर हम निवेश ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर ये तीन पॉपुलर ऑप्शन हैं जिसमें आप पैसे को निवेश करते हैं। पहला, आप एसआईपी यानी कि सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू हर महीने कुछ ना कुछ पैसे निवेश करते हैं, लेकिन इसमें आपको सालों तक पैसे को निवेश करना होता है, उसके बाद आप एक बड़ा फंड बना पाते हैं। या फिर अगर आप लमसम लाख दो लाख रुपए निवेश करते हैं, उसके बाद म्यूचुअल फंड्स में आपको एक अच्छा फंड मिल जाता है। लेकिन म्यूचुअल फंड्स के अंदर एक और ऑप्शन आपको मिलता है SWP Plan, यानी कि सिस्टमैटिक विड्रॉल प्लान। इसके अंदर आप एक बार लमसम पैसे निवेश करते हैं तो उस पैसे पर आप हर महीने एक Fix Income start कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पर जो अमाउंट आप निवेश करते हैं उसका 0.70% से लेकर 1% तक, और ये जो पैसा होगा ये मंथली बेसिस पर हमेशा ज़िंदगी भर आपके बैंक अकाउंट में आता रहेगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको ये बेनिफिट भी मिलेगा कि जो पैसा आप निवेश करेंगे लमसम, वो पैसा भी लगातार बढ़ता रहेगा। तो इससे आपको दो बेनिफिट एक साथ मिल जाएंगे। एक तो आपका जो निवेश है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और साथ के साथ एक इनकम भी होती रहेगी। लेकिन म्यूचुअल फंड्स प्लान के अंदर जब हम निवेश करते हैं तो अगर हमें सही प्लान मिल जाता है और जिसके अंदर हम निवेश कर रहे हैं उस प्लान ने कितना रिटर्न दिया है, उसका पास्ट की परफॉर्मेंस कैसी थी, या फिर जिस इंडेक्स के अंदर उस पैसे को निवेश किया गया है उसकी परफॉर्मेंस कैसी है, कौन से स्टॉक हैं उसके पोर्टफोलियो में जिनमें आपको ग्रोथ मिल सकती है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिन्हें आपको देखना होता है। अगर आप म्यूचुअल फंड्स का बेहतरीन प्लान पिक कर लेते हैं तो आप कम पैसे से ही एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं और आप हर महीने एक इनकम भी स्टार्ट कर सकते हैं। आज हम एसबीआई का एक ऐसा धाकड़ फंड लेकर आए हैं जिसने लगातार बड़े-बड़े क्राइसिस को पार करने के बावजूद रिटर्न ज़बरदस्त दिया है और इस फंड में आप लमसम पैसे निवेश करके मंथली इनकम भी शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और बिना स्किप के लास्ट तक ज़रूर देखें कि कैसे आप इसके अंदर मंथली इनकम के साथ-साथ अपने पैसे को बढ़ा सकते हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं सीधा स्क्रीन पर। तो दोस्तों जिस फंड की हम बात कर रहे हैं, अगर हम उसके रिटर्न की बात करते हैं तो ऑल टाइम में इस फंड ने 14.92% का रिटर्न दिया है, जबकि अगर हम लास्ट फाइव ईयर की बात करें तो फंड का रिटर्न 14.42%, लास्ट थ्री ईयर में 13.39%, लास्ट वन ईयर में 17.33%, लास्ट सिक्स मंथ में इस फंड ने 11.34% का रिटर्न दिया है। और दोस्तों ये फंड है SBI hybrid fund direct plan growth, यानी कि यहाँ पर जो भी पैसा है वो इक्विटी के साथ साथ डेट फंडों में भी निवेश किया गया है, यानी कि बॉन्ड्स वगैरह में। इससे क्या है कि यहाँ पर जो स्टेबल रिटर्न है वो करीब 15% के आसपास मिला है, लेकिन इस फंड ने बड़े-बड़े क्राइसिस को पार करने के बावजूद ये रिटर्न दिया है, वो भी कंपाउंड। जैसे 2020 लॉकडाउन की अगर हम बात करें तब एक बड़ा करेक्शन आया था, इससे पहले 2008 की आर्थिक मंदी की बात हो या फिर अभी दो साल पहले एक और करेक्शन आया था उसकी अगर हम बात करें, इन सभी को पार करने के बावजूद फंड का रिटर्न लगभग 15% के आसपास है। लेकिन यहाँ पर आपको 15% की जगह रिटर्न मिल जाता है सिर्फ 14.5% का। तो आप पंद्रह हज़ार रुपये की इनकम कैसे शुरू कर सकते हैं, कितने टाइम तक ये इनकम आपको हो सकती है, इसके लिए कितना पैसा निवेश करना है, चलिए पहले हम इसे कैलकुलेट करके समझते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस फंड में आप पंद्रह हज़ार रुपये की इनकम शुरू करते हैं तो इसके लिए आपको निवेश करना होगा पंद्रह लाख रुपए का। इस पर रिटर्न अगर आपको फंड में 14.50% का मिल जाता है और आप पाँच साल के लिए इस SWP Plan में पैसे को निवेश करते हैं तो पंद्रह लाख रुपए की वैल्यू पाँच साल में बढ़कर सोलह लाख बहत्तर हज़ार रुपये तक हो जाएगी, जबकि पाँच हज़ार मंथली के हिसाब से आपको कुल नौ लाख रुपए का विड्रॉल अमाउंट मिल चुका होगा, जबकि दस साल में आपको पंद्रह हज़ार मंथली के हिसाब से कुल अट्ठारह लाख रुपए का विड्रॉल मिल जाएगा और पंद्रह लाख की वैल्यू बीस लाख ग्यारह हज़ार रुपये। लेकिन दोस्तों अगर हम पंद्रह साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं तो इसमें पंद्रह हज़ार मंथली के हिसाब से कुल सत्ताईस लाख रुपए की इनकम हो जाएगी और पंद्रह लाख की वैल्यू छब्बीस लाख उनासी हज़ार रुपये, जबकि बीस साल में आपको पंद्रह हज़ार मंथली के हिसाब से कुल छत्तीस लाख रुपए की इनकम होगी और पंद्रह लाख की वैल्यू उनतालीस लाख रुपए, जबकि पच्चीस साल में यहाँ पर पंद्रह लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर हो जाएगी पैंसठ लाख रुपए और पंद्रह हज़ार मंथली के हिसाब से पैंतालीस लाख रुपए की इनकम हो जाएगी। लेकिन दोस्तों अगर हम तीस साल की बात करें तो इसमें आप पंद्रह लाख रुपए की वैल्यू एक करोड़ सोलह लाख रुपए तक हो जाएगी और पंद्रह हज़ार मंथली के हिसाब से कुल आपको चौवन लाख रुपए की इनकम भी मिल चुकी होगी। लेकिन दोस्तों अगर आप लमसम यहाँ पर एक लाख रुपए का निवेश करते हैं और आपको फंड में रिटर्न मिल जाता है साढ़े चौदह परसेंट का, अगर आप 10 साल के लिए लमसम पैसे निवेश करते हैं एक लाख रुपए, तो इससे आप तीन लाख सतासी हज़ार रुपये का भी फंड बना सकते हैं। या फिर 20 साल के अंदर एक लाख रुपए निवेश करके आप 15 लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। और दोस्तों 30 साल में अगर आप एक लाख रुपए निवेश करते हैं तो साढ़े चौदह परसेंट रिटर्न के हिसाब से आप कुल अट्ठावन लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। या फिर अगर आप एसआईपी के थ्रू यहाँ पर हर महीने सिर्फ नौ हज़ार रुपये निवेश करते हैं, साढ़े चौदह परसेंट रिटर्न मिलता है आपको, तो तीस साल में आप पाँच करोड़ इकसठ लाख रुपए का फंड बना सकते हैं एसआईपी के थ्रू बत्तीस लाख चालीस हज़ार का निवेश करके। जबकि 20 साल में एसआईपी के थ्रू इक्कीस लाख साठ हजार का निवेश करके आप एक करोड़ सत्ताईस लाख रुपए का फंड और दोस्तों 10 साल में दस लाख अस्सी हजार रुपए एसआईपी के थ्रू निवेश करके आप 24 लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। और दोस्तों अगर हम इस फंड के एनएवी नेट एसेट वैल्यू के प्राइस की बात करते हैं तो ये अभी टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री रुपीज़ है, यानी कि दो सौ तिरसठ रुपये, जबकि फंड साइज इकसठ हज़ार चार सौ सैंतालीस करोड़ रुपए है, यानी इस फंड का यूएम काफ़ी बड़ा है। फंड की रेटिंग भी काफ़ी बढ़िया है। मिनिमम एसआईपी के थ्रू पाँच सौ रुपये और लमसम में आप पाँच हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। दोस्तों अगर हम यहाँ पर होल्डिंग की बात करते हैं तो कुल मिलाकर इस म्यूचुअल फंड के पोर्टफोलियो में 80 स्टॉक हैं, यानी कि 80। और टॉप होल्डिंग की अगर हम बात करें तो इसमें बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉक मिल जाते हैं, जैसे H D F C bank, I C I C I bank, Bharti Airtel, Infosys, Divi's lab, Bajaj finance, State Bank of India, M R F, यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर ऐसे स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है जिनमें ग्रोथ आपको काफ़ी बेहतरीन मिल सकती है। और दोस्तों अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करते हैं तो पैसे को डिवर्सिफाई किया गया है अलग अलग सेक्टरों के अंदर। यहाँ पर फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर इक्विटी में सबसे ज़्यादा पैसा निवेश किया गया है। और दोस्तों अगर हम यहाँ पर इक्विटी की बात करें तो यहाँ पर टोटल फंड साइज का 76% पैसा यूज़ किया गया है, जबकि डेट फंड यानी बॉन्ड्स में भी करीब 18% पैसे को यूज़ किया गया है और कैश में करीब 4.40%। दोस्तों अगर हम फंड के एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चे की बात करते हैं तो ये 0.76% है, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और जो एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काट कर ही आपको करंट एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती हैं। टैक्स की बात करें तो ये 10% है। एलटीसीजी अगर आपको 1 लाख से ज़्यादा प्रॉफिट होता है एक साल के अंदर तब। दोस्तों अगर हम फंड मैनेजमेंट टीम की बात करते हैं तो इस फंड को मैनेज कर रहे हैं रामायर 2013 से, राजीव 2023 से, मानसी 2023 से और प्रदीप 2023 से, यानी फंड मैनेजमेंट टीम में 4 फंड मैनेजर हैं जिन्होंने काफ़ी बेहतरीन पोर्टफोलियो को मैनेज किया है। यहाँ पर दोस्तों S B I M C के बाद सबसे ज़्यादा साढ़े आठ लाख करोड़ रुपए के आसपास ई यू एम है। एसेट के हिसाब से सबसे ज़्यादा लोगों ने पैसा S B I mutual fund house के साथ निवेश किया है और फंड हाउस काफ़ी पुराना है। तो दोस्तों अगर आप एस बी आई के इस हाइब्रिड फंड में लमसम पैसे निवेश करते हैं 15 लाख रुपए, तो इससे आप पंद्रह हज़ार रुपये की मंथली इनकम भी स्टार्ट कर सकते हैं और 1 करोड़ रुपए का फंड लगभग आप बना सकते हैं। लेकिन Mutual Funds में आपके पैसे को स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है, इसलिए यहाँ पर रिस्क भी ज़रूर होता है, इसे भी आप ज़रूर कैलकुलेट कर लें। वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को ज़रूर शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।